दोस्तों 2020 मैच में जैसे बल्लेबाज गेंदबाजों की जबरदस्त तरीके से धुलाई करता है, वैसी ही कुछ धुलाई kangana ranaut लगातार पिछले दो साल से Karan Johar का कर रही है और अब अपने इंस्टाग्राम स्टेटस पर ऐसी बात लिखी कि Karan Johar रोते हुए नजर आएंगे। Karan Johar को समझ में नहीं आ रहा है कि इसका जवाब क्या दिया जाए। kangana ranaut ने बहुत बड़ी बात कह दी है। जैसा कि सभी को पता है कि kangana ranaut ने नेपोटिज्म के ऊपर बॉलीवुड में जो फैला हुआ है इसे लेकर बहुत सारी बातें बोली है। Karan Johar को एक उपाधि भी दे दी है पापा वाली, कि ये बॉलीवुड के नेपो किड्स के पापा हैं। जैसे ही कोई बच्चा पैदा होता है ये उसे लॉन्च करने की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ तक कि आलिया भट्ट की प्रेगनेंसी की बात जैसे ही आई वैसे ही मीम्स शेयर होने लगे कि Karan Johar बोल रहे हैं कि आलिया के बच्चे को लेकर तो मैं ही फिल्म बनाऊंगा, मैं ही इसे लॉन्च करने वाला हूं, क्योंकि अब मैं नाना बनने वाला हूं। तो बताइए, कोई रिश्ता नहीं है लेकिन नाना बनने वाले हैं। तो यहां पर kangana ranaut का जो कहना है, kangana ranaut ने स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिखा कि बधाई हो बॉलीवुड के पापा, ओटीटी पर इनका जो कॉफी विद करण आ रहा है इसके सभी एपिसोड्स को बहुत ही जोर शोर से जमकर Karan Johar प्रमोट कर रहे हैं, बॉलीवुड के जो पापा हैं। लेकिन पापा मेरा वाला एपिसोड भी शेयर कर दो, क्योंकि उस एपिसोड में जो मैंने जमकर धुलाई की थी, यानी कि घर में घुस कर मारा था, सर्जिकल स्ट्राइक की थी, यानी कि कॉफी विद करण में जाकर kangana ranaut ने जो सीधे सीधे Karan Johar के ऊपर इल्जाम लगाया था कि तुम्हारे चलते बॉलीवुड में नेपोटिज्म है, तुम नेपो किड्स को बढ़ावा देते हो। तो kangana ranaut सीधे सीधे तौर पर कह रही है कि मैंने Karan Johar के कॉफी विद करण में, यानी उनके घर में जाकर उन्हें घुस कर मारा था, सर्जिकल स्ट्राइक की थी। और ये भी कह दिया साथ में कि मेरे चलते ही Karan Johar को बहुत कुछ नाम मिल रहा है, सुर्खियां मिल रही है। तो ये जो बात kangana ने कही है सर्जिकल स्ट्राइक वाली, ये कहीं ना कहीं बॉलीवुड के नेपो किड्स को भी बहुत ज्यादा चुभने वाली है और Karan Johar को तो यकीनन चुभने वाली है। इन दोनों की लड़ाई बहुत दिनों से चल रही है और अब ये जो kangana ranaut ने कहा है ये वाकई Karan Johar अपना सर पकड़कर रोते हुए नजर आएंगे, इस तरह से धुलाई कर दी है। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है? आपको क्या लगता है कि kangana ranaut क्या फिर से वही रूप लेने वाली है जो पहले लिया थी, लिया था kangana ने? क्योंकि बीच में थोड़ी सी डामाडोल हुई जब सलमान खान को सोने के दिल वाला बता दिया, मुनव्वर फारूकी को विनर घोषित करवा दिया, जिसके बाद kangana ranaut की धाकड़ 100 करोड़ में जो बनी थी वो बहुत बुरी तरह फ्लॉप रही, सिर्फ साढ़े तीन करोड़ की ही कमाई कर सकी। तो क्या kangana यहाँ पर कोई गेम खेल रही है कि मैं अपने उसी जो अटैकिंग मोड है बॉलीवुड के ऊपर उस पर बनी रहूंगी तभी मेरा फायदा होगा, या कंगना के दोहरे चाल को लोग समझ चुके हैं कि कंगना ये सब कुछ टीआरपी के लिए कर रही है। आप लोगों की जो भी राय है कमेंट करके जरूर बताएं।